मुक्तार अबास अंसारी की पैरोल खत्म 12 जून तक मिली थी मुहलत गाजीपुर से काजगंज लेकर रवाना होई पुलिस मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी की पैरोल खत्म होने के बाद अब उन्हें गाजीपूर जेल से आज सुबह कड़ी सुरक्षा के बीच काजगन जेल में शिफ्ट कर दिया गया है जहां सुरक्षा के पुक्ते इंतजाम किये गए थे बताते चले कि माउस अदर स्ट्रीट से विधायक हैं अबास अंसारी जिन्हें पिता की मौत के बाद 12 जून तक पैरोल मिली थी वही गाजीपूर जेल में शिफ्ट करने के बाद आज सुबह उसे काजगन जेल में भी भेज दिया गया है सुप्रीम कोट की अपील पर अबास को पिता की प्रातना सभा में शामिल होने के लिए गाजीपूर जेल में शिफ्ट किया गया बताते चले कि अबास को कड़ी सुरक्षा के बीच में काजगन से गाजीपूर जेल प्रिजनन वैन से लाए गया था सुप्रेम कोट के फैसले को देखते हुए धारी पुलिस बल की तैनाती की गई थी वहीं अबास की कई अपरादिक मामलों में विचार दिन कैदी के रूप में जेल में बंध है अबास के पिता मुकतार अंसारी के 28 मार्च को तबेद बिगरने के बाद इलाज के दौरान इनकी मौत हो गई थी और 30 मार्च को मुकतार कालीबाग की कबरिस्तान में सुपुद्रे खाक किया गया था जिसके चलते रातना करने के लिए जो है अबास अंसारी को 12 जून तक 3 दिन के लिए तरौल मिली थी और आज कास गंजेल में शिफ्ट कर दिया गया है